Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. अरुशी की हत्या का दोशी पाय था और दोनों को अम्रिकायत की सजा सुनाई थी. फिलहाल दोनों ही घाजियाबाद की डासना जेल में बंद हैं. जो पहले कोट्र ने फैसले की हैं उसमें बहुत तथ दिखाई देते हैं और जिसमें माता-पेता का इंवाल्मेंट दिखाई देता है और तो कि मैंने सारी इन्वेस्टिकृश्यों में बहुत नजी से देखा हुआ हैं मैं हर सरकमसांस जानता हूं जो मेरा चाली साल का एक्स उसके साब से मैं कहीं ने कहीं उनको दोशी मानता हूं लेकिन आपको पूरी फ्रीडम है कि जो जुडिशल सिस्टम तैक करेगा वो यह माने हो और बेहत एहम फैसला जिस पर सभी की निकाएं और इस पर चर्चा के लिए हम से सीदे जोड़ रहे हैं तलवार दंपत्ती के वकेल सत्यकेतु सिंग साथ ही हमारे सयोगी सीबियाई कोड के बाहर मौझूद हैं ब्रजेश तिवारी और इलाबाद हाई कोड की गतिविदी पर नज़र रखे हुए हैं सर्वेश दूबे सबसे पहले सत्यकेतु सिंगी आपसे ये जाना चाहेंगे कि आखिर ऐसे कौन से बिंदू थे जिसे लेकर आप इलाबाद हाई कोड पहुंचे और उम्मीद कर रहे हैं कि आपके पक्ष में फैसला आ सकता है लेकिन पर दौनों के उपर अटेक किया गया सबसे पहले लेकिन यह बड़ा अनेचरल है कि जहां पर दौनों के उपर अटेक किया इतनी गंभीर चोटे हैं लेकिन हेमराज का एक बूंद भी बलड वहां पर नहीं मिला है तो उन से किसी की तरह कोई कड़ी ऐसी नहीं मिलती है चेन जैसे कहते हैं किसी भी तरह से बहुत कलपना करें तो भी संभव नहीं कि घटना ऐसी होई उसका सबसे बड़ा कारण यह साथ में कि चोट लगी हुई है जो बॉड़ी पर दोनों के हैं वह गोल्फी स्टिक से संभव भी नहीं है सारी कहानी जो है उसमें कहीं आपस में कोई कर्रेक्शन नहीं है तो आपको यह कालपनिक लग रहा है और इसलिए भी आपने इन बिंदूओं को लेकर हाई कोट में अपील की है लेकिन घाजियाबाद से ब्रजेश तिवारी हमारे सहयोगी हमसे जोड़ रहे हैं ब्रजेश अ पूरी सुनवाई के दोरान हम लोग वहीं कोट के अंदर मौजूद थे और सेम यहीं दलेली जो अभी सत्यकेतु जी बात कह रहे हैं सेम दलीले शुरुवात में भी कही गई थी हमारे साथ नरेश यादव जी है नरेश राजकुमार जिसको पोलिस ने गरफतार किया था न कतल करने के बाद कभी यह नहीं कहेगा कि कतल उस Whatsny कि रॉली जाता है ओड़ियेंस के अधार पर है कि उस रात 15 मई 2008 की रात दबल मडर हुए थे तो इसमें सबसे बड़ी बात यह थी कि जो पुलिस और cbye दवनों की टीमों ने अपनी जाचे पाया था कि उस रात उस फ्लेट के अंदर ना तो कोई-अँअर व्यक्ति आया ना कोई बहर गया तो केवल तलवार दमपती ही उस रात उस फ्लेट के अंदर ऐसी श्थिति में जब आएक फ्लेट के अंदर चार लोग हो दो की हत्या हो जाए और केवल दो लोग बचे हो तो कैसे मान लिया जाए कि कोई और उन्हें आकर के मार गया और दूसरी चीज इसमें ये थी कि जो वहाँ एविडेंस थी उसको डेस्ट्रोई करने का काम तलवार दमपत्ती ने किया था चाहे वो फर्स से खून की सफाई करना हो चाहे दिवारों की सफाई करना हो चाहे और जो बैड के तकिया और वो बिस्तर वगएरा थे उस सबी को भी उन्होंने छिपाने का काम किया था तो ये सारी evidence इनके खिलाब थी इसके इलाबा जो सबसे बड़ी evidence ही आई कि जो नौकर था हेमराज उसकी बोड़ी छट पर मिली और छट का ताला लगा दिया गया था और जब पुलिस टीम उपर छट पर जाने के लिए तैयारी कर रही थी तो उसको रोका गया उनको गुमरा के गले पर कटके निसान आये थे वो surgical blade के थे और surgical blade के जो expert है वो डोक्त साब swim ही है कोई और दूसरा नहीं है अगर कोई और दूसरा व्यक्ति आएगा मारेगा तो उसके बहुत सारे तरीके होते हैं और केवल कुछ यहां अलाबाद हाई कोट फैसला सुनाता है लेकिन किस तरह की हल चल या गदिविदी उससे पहले आप देख रहे हैं आप दिनिश्चित तौर पर यह काफी अहम फैसला है और बहुत चर्चित नोड़ा का आरुशी हेमराज मर्डर जो केस है इसकी सुनवाई लंबी चली है हाई कोट में और काजियाबाद सीबी आई कोट ने इस हत्याकांड के मामले में डाक्टर नूपुर तलवार और राजेस तलवार को जो उम्रकायत की सजा सुनाई है उसके खिलाब डाक्टर दंपत्ती ने इलाबाद हाई कोट में अपील दाखिल की थी और दो साल से ज़्यादा लंबी चली सुनवाई के बाद इलाबाद हाई कोट ने इसी साल 11 जनवरी 2017 को इस मामले में अपना फैसला हुई और तमाम जो सबूत हैं तमाम जो गवा हैं वह यहां पर पेश किया गए और उसके बाद कोट निसमें जजमेंट सुरक्षित किया था लेकिन उसके बाद भी इलाबाद हाई कोट ने जजमेंट को डिलेवर नहीं किया और दोबारा एक सुनवाई का मौका पिटिशन सुना सकती है जिसको लेकर सभी की निगाहें इस पर लगी हुई है कि क्या ज़र्जमेंट आता है जिस तरह से गाजियाबाद CBI कोर्ट डक्टर दंपत्ती को अपनी बेटी और नौकर के हत्या के मामले में दोशी करार दिया था और उम्रकायत की सदर सुनाई थी उसको लेकर यह फैसला काफी अहम हो जाता है कि इस फैसले के आने के बाद डक्टर दंपत्ती को कोई रिलीव मिलती है या फिर गाजियाबाद CBI कोर्ट के जो उम्रकायत का फैसला था वो बरकरार रहता है संदीब कुमार भी हमसे सीधे जुड़ रहे हैं संदीब जब CBI के जॉन डिरेक्टर अरुन कुमार ने जाच पड़ताल शुरू की थी तो नौकरों पर शक जाहिर किया था लेकिन जब यही पड़ताल जावेद एहमत के हाथ में गई बतर CBI जॉन डिरेक्टर तो उन्हों उन्हें शक की सुई तलवार दंपत्ती की और घुमादी क्या इस तरह की पेचीदगी इलाहबाद हाई कोट में इन्हें कोई हेल्प कर सकती है पूरा मामला है इसमें सुरुआत से ही काफी सारे आप कह सकते हैं मोड आये हैं और अजीबों गरीब चेंजिंग हुए जैसे कि आपने कहा पहले जो आयों थे अरून कुमार उन्होंने फादर मदर के बजाए नौकरों को अरिस्ट किया था और उनका मानना था कि नौकरों पहले थी कि इन नौकरों नहीं मडर किया था लेकिन अचानक उसके बाद से कि ने एक दूसरा आयो आपॉइंट किया और इस आयों ने अपनी जांच शुरू की और उसका दूसरे आयो का जो जांच अधिकारी था उसका सीधा उसकी जांच जो थी वो नौकरों से हटके पे तो फिर दूसरी टीम क्यों आती हैं तुमाम ऐसी चीजें जो प्रशाद भी यहां पर गह रहे थे तमाम ऐसी चीजें जो चौक आती है बिल्कुल देखिए और जो दूसरी टीम ती उसने भी जांच की और अल्टिमेटली उनको प्रतेक्ष कोई साक्ष नहीं मिला जो आप कह सकते हैं कि साफ साफ कोई सबूत मिला हो वो सबूत नहीं था उनके पास उनके पास सरकम्स्टांसियल एविडेंस थे और उसी अधार पे इन्हों ने लोवर कोट यानि गाजियाबाद की जो सीवियाई कहा था कि हमारे पास सिर्फ सरकम्स्टांसियल एविडेंस हैं कोई प्रत्रक्ष प्रमान नहीं है इसके बाद कोट ने यह फैसला किया कि इस इस घटनाक्रम को अंजाम दिया है और उसके बाद आगे सुनुआ हुई और कोट ने पाया कि इस पूरे मामले में तनवार दमपत्ती ही दोसी है उन्हों नहीं हेमराज और मटर हेमराज और आरुसी की हत्या की है और उसके बाद लोवर को जो सीबियाई की विश्यसादालत थी उसने उनको उम्रकेद की सज़ा कुन ही बिलकुल सत्यकेतु सिंग तलवार दमपत्ती के वकील भी लगातार हमारे पास इस तरह का वैपन हो सकता है कि अधिये ऐसा है जिसे सर्जिकल ब्लेड कह रहे हैं वह अगर आपने देखा हो यह डेंटिस्ट है यह सर्जन वैसे सर्जन नहीं थे तो दात के अंदर जो काम करने के लिए सर्जिकल ब्लेड होता है उसकी पूरी लंबाई मुश्किल से सवाइंच होती है दूसरा यह है कि सर्जिकल ब्लेड घर के अंदर सर्जरी थोड़ी करने पड़ती है और घर में अगर घर में रसोई वाला चाकू मौझूद है वह बड़ा अगर किसी हत्या करनी है बड़ा हत्यार का इस्तमाल करेगा जी और जो चोट आई हैं जितनी ब्रजेश आप तक हमारी आवाज पहुंच रहे हैं तो नरेश यादव यह जो दलील दे रहे हैं उसका खंडन कर रहे हैं सत्यकेतू कि इस तरह के हत्यार से तो हत्या नहीं हो सकती उनके क्या दावे हैं प्रजेश सत्यकेतू सिंग तलवार दंपत्ती के वकील ये कह रहे हैं कि जिस वैपन का दावा किया गया हत्या करने के लिए इस्तिमाल करने का उससे इतना बड़ा कांड अंजाम नहीं दिया जा सकता उसकी बमुश्किल लंबाई एक इंच होती है तू क्या कह रहे हैं नर अब बिल्कुल सीधा नरेश जी से बात करते हैं नरेश जी इसमें सत्यकेतू जी कहना है कि जिस हतियार से यानि सजिकल ब्लेट से जो हत्या की गई है जिस आप से आशंका जो थी उतना बड़ा घाओ सर्जिकल ब्लेट से अन्जाम नहीं दिया जा सकता है देखिए जो फॉरंसिक टीम है जो जिन लोगों ने इस पर इन्वेस्टिकेशन किया है वो सभी लोगों का ये कहना है डॉक्टर की टीम का ये कहना है पोस्टमर्डन डॉक्टर का ये कहना है कि ये सर्जिकल ब्लेट से गला रेते गई हैं अब एक आदमी ये कहता रही कि तो इसका क्या जबाब दूँ कि यह तो इन्वेस्टिकेट हो चुके सारी चीजें कि गले सर्जीकल बिलेड से काटे गए या किसी और हतियार से काटे गए तो सब कि जाच और जो भी राय आई है जो भी एक्सपार्ट ने जो कहा है वो यही कहा है कि गला जो है वो सर्जीकल बिलेड से रेते गए हैं तो इससे बड़ी एविडेंस और क्या हो सकती है यह जो रिपोर्ट से हो सब आप लोगे पास बिल्कुल सभी सभी चीजें कोट में आई ह होगी क्योंकि यहीं तमाम दलीले तो पहले भी थी कि मामले में उसने सुनवाई की है और वो किसका पक्ष मजबूत मानती है सीबी आई का या तरवार दमपति के वकीलों का यह कोट का कोट पही निरभर करता है कि वह इस पूरे मामले में क्या फैसरा देगी लेकिन जो में बत आई थी सामने की पहले गोल्फ क्र Rice से इनके सर पे मारा गया था और इसके बाद फिर इन दोनों का गर्दन काटा गया था सेमपे तो वह गोल्फ क्र Safi दो रहन कई महीनों बाद सीबीकिय ने बरामत कि यह फोक ह्लाकि वह साब सुथा कर दिया गया था और उसमें को तलवार दमपत्ती को की दली उन्हें ठीक लगती है और उसी अधार पर फैसला आएगा पहले से कोट के आदेश को और फैसले को लेके हम कुछ कह नहीं सकते ही मानी बिलकुल सत्यकेतु सिंगी जिस तरह के दावे प्रती दावे होते रहे कोट में आज तो अब हाई कोट को फ किसने हत्या की देखिए यह जब जब इस पर इस प्रकार का जो परिसिती जन्हें साक्ष होता है सरक्मिंस टांशल एविडेंस होती है जी रिकॉर्ड के उपर इस तरह की कोई एविडेंस जिसे क्रेडिबल एविडेंस मारा जाए कि फ्लैट के अंदर केवल चार लोग थे किसी कोई एविडेंस नहीं है बलके इसके खिलाफ एविडेंस है कि वहाँ पर ती दो लोग और की संभावना है यह मिस्टर के के गौतम जो एक्स पुलिस ऑफिसर है उनके स्टेटमेंट से जाहिर है पिछी विए को भी उनों ने यह स्टेटमेंट दिया था कि हिमराज की कमरे में गिलास भी पाए गए थे हिमराज की कमरे में जो चादर विची हुई थी जो गद्धा है उसके उपर इस पौर इसके उपर यह डिपरेशन था कि तीन आदमियों और बैठे हुए हमाँ पर तो और दूसरा यह के फोर्स एंट्री नहीं है फ्रेंडली एंट्री थी फ्रेंडली एंट्री हमराज ने कराई थी अपने मित्रों की जी अब देखना ही है कि इसा हम दावों के बाद आफिर कोर्ट की तरफ से क्या फैसला आता है जो आज तकरीबन दो बजे की आसपास आ सकता है आप सभी काम से चर्चा के लिए जुड़ने के लिए बहुत-बह गुजरात दोरे के आखरे दिन राहूल गांधी ने पियम मोदी पर तंज गस्ता हुगे का दोहजार अठाइस में लोगों को चांद पर घर देंगे पियम मोदी 2030 में चांद को नरेंदर मोदी घटी पे ले आएंगे मोदी सरकार ने दिवाली पर केंद्री और प्रादेशिक विश्विद्यालों के आठ लाग शिक्षकों को साथ में वेतनायों का तोफ़ा दिया पाकिस्तान में नजरबंदी से आजाद हो जाएगा भारत का मोस्ट वांडेट आतंकवादी हाफिस सईद क्योंकि लाहर कोट ने सबूतों को नाकाफी बताया कश्वीर सरकार के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पोस्टर पर मुक्यमंत्री में भूबा मुफ्ती के साथ अलगावबादी नेता आसिया अंध्रावी की तस्वीर के छपने पर ववाल के बाद अफसर सस्पेंड और जान शुद अनि ब्रीट को लेकर हर्याना पुलेस की एसाइटी राजस्थान के शेगंगा नगर में गुर्मीत रामरहीन के पैत्रिक गाह गुरसर मोडिया में सुबूत तलाश दी रही